तो hello and good evening everyone, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। सभी लोग आ गए हैं, फटाफट से पहले तो वीडियो को लाइक कर दो और लाइक करने के बाद हैंड टू हैंड ही अपने फ्रेंड्स के ग्रुप में शेयर कर दो, ठीक है? फटाफट से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को। चलिए शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। Let's start our session. तो हम लोग फाइव पैराग्राफ तक परसों देख चुके थे, पाँच पैराग्राफ पर हम बात कर चुके थे, जिसके अंदर कल्चर के बारे में गांधी जी क्या कहते हैं, आ, हमारी सिविलाइजेशन के बारे में गांधी जी क्या कहते हैं, साथ ही साथ वेस्टर्न जो जगत है वो कैसे भौतिकवादी है, यानी कैसे वस्तुवादी हो रखा है कि भैया वस्तुओं के पीछे, आराम के पीछे, लग्जरी के पीछे लगा हुआ है, जबकि इंडियन फिलोसफी जो है या इंडियन सिविलाइजेशन जो है उसमें इन चीज़ों को बहुत ही कम, या आप कह सकते हैं ना के बराबर महत्व दिया गया है। पैराग्राफ सिक्स में हमें क्या मिलता है? A man is not necessarily happy because he is rich. एक आदमी ऐसा जरूरी नहीं है, ऐसा आवश्यक नहीं है, ऐसा जरूरी आवश्यक नहीं है कि वह खुश रहे क्योंकि वह अमीर है, और unhappy because he is poor. और ना ही आवश्यक है कि एक आदमी केवल इसलिए दुखी रहे क्योंकि वह गरीब है। The rich are often seen to be unhappy. Rich, rich लोग जो हैं, अमीर लोग जो हैं, देखो कितना प्यारा यहां पर ग्रामर का एक रूल अप्लाई हुआ है। क्या रूल अप्लाई हुआ है? जब भी किसी एडजेक्टिव को हम नाउन की तरह इस्तेमाल करते हैं, जब भी किसी एडजेक्टिव को हम नाउन की तरह इस्तेमाल करते हैं और उस नाउन में हम उसे बेसिक फॉर्म में देखते हैं कि वो हमेशा सिंगुलर में रहता है। किसमें रहता है? वो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में रहता है। अब अगर इस सिंगुलर से मुझे इसको प्लूरल बनाना है तो क्या मैं रिच का रिचेस कर दूं, पुअर का पुअर्स कर दूं, ऐसे हो जाएगा क्या? तो जैसे ही मैं इन दोनों के आगे द लगाता हूं, वैसे ही इन दोनों का जो सेंस है, जो भाव है, वो प्लूरलाइज हो जाता है। The rich का मतलब अमीर लोग, the poor का मतलब गरीब लोग, ठीक है। इस तरीके से हम इसे बहुत आसानी से यहां पर देख सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो यहां पर हम क्या पढ़ रहे थे कि एक आदमी अगर अमीर है तो ही वह खुश होगा, ऐसा आवश्यक नहीं है, या फिर गरीब है इसीलिए ना खुश होगा, ये भी कोई आवश्यक नहीं है। Rich are often seen to be unhappy. कई बार अमीर लोगों को ज्यादा अनहैप्पी का मतलब आप सीधा सीधा सैड कर सकते हो, दुखी कर सकते हो, या वैसे अनहैप्पी का हिंदी तात्पर्य होगा नाखुश। ऐसे जो अमीर लोग हैं उन्हें अक्सर देखा गया है कि वो नाखुश होते हैं, और गरीब लोग जो हैं वो अक्सर खुश होते हैं। Millions will always remain poor. लाखों लोग हमेशा गरीब ही रहेंगे। रिमेन का मतलब होता है रहना, तो लाखों लोग हैं वह हमेशा गरीब ही रहेंगे। ऑब्जर्विंग ऑल दिस, इन सारी चीजों को देखकर समझने के बाद, ऑब्जर्व करने का मतलब क्या है? किसी चीज को देखना, देख करके अच्छा ये चीज ऐसी है, उसको समझना। तो ऑब्जर्व करने के बाद इन सारी चीजों को आर एंसेस्टर्स, हमारे जो पूर्वज हैं, Dissuaded us from luxuries. चलिए फटाफट से डिस्यूडेड का मतलब बताइए। चलो कम ऑन, डिस्यूडेड वर्ड का मीनिंग बताइए। कोई कार्य करने से रोकना, है ना, कोई कार्य करने से रोकने के अर्थ में आता है। तो हमारे एंसेस्टर्स जो है, हमारे पूर्वजों ने हमें हमेशा से रोका है लग्जरीज, यानी कि विलासितापूर्ण जीवन जीने से, विलासिता से रोका है कि भैया मस्त बड़ी गाड़ी हो, मस्त बढ़िया सोफा हो, मस्त बढ़िया बेड हो, इन सारी चीजों से हमें रोका गया है। एंड प्लेजर्स, और जितनी भी आनंद देने वाली चीजें हैं उनसे भी हमें अलग किया गया है। We have managed with the same kind of plough as existed thousands of years ago. और हम लोगों ने किसी तरीके से मैनेज किया है अपने आप को, अपने जीवन को व्यवस्थित किया है बिल्कुल उसी तरीके से, same kind of plough. Plough का मतलब होता है हल, हाँ, कि सेम काइंड ऑफ, उसी तरह के हल को हम आज भी यूज कर रहे हैं जो कि हजारों साल पहले एग्जिस्टेड था। एग्जिस्टेड का मतलब होता है किसी चीज का अस्तित्व में होना, है ना, किसी चीज का अस्तित्व में होना, यानी कि पहले जिस तरीके से रीति से हम जीवन जी रहे थे, आज भी हजारों सालों बाद भी हम वैसा ही जीवन जी रहे हैं। हमें वैसा जीवन जीने में कोई समस्या, परेशानी, कठिनाई है ही नहीं। वी हैव रिटेन्ड, रिटेन्ड का मतलब होता है पुनः प्राप्त करना, the same kind of cottages that we had in former times. उसी तरह के कॉटेजेस, उसी तरह की झोंपड़ियां हमारी अभी भी हैं जो हमारी पहले के समय में होती थी। And our indigenous education remains, और हमारी भारतीय शिक्षा जो है वह भी वैसी ही है, रिमेन्स द सेम, वैसी ही है एज बिफोर, जैसे कि पहले थी। तो भैया आज की तारीख में भी पुराने जमाने के हल आपको आराम से गांव में दिख जाएंगे, जो इस टाइप का होता है ना हल, आपने तो देखा होगा। सही बना दूं बस इसको थोड़ा सा, और यहां पर ये एक हैंडल टाइप का होता है, ठीक है। तो इसी तरह के हल हम आज भी गांव में देख सकते हैं जो हजारों साल पहले काम में लिए जाते थे। जैसी पहले झोपड़ियां होती थी फूस की बनी हुई, जो, अ, हमारे, अ, चारा वगैरह कट जाता है तो उस चारे को छत पे ऐसे जमा करके और उसकी जो छत बनाई जाती है और, अ, लकड़ी से बनी हुई झोपड़ियां होती है, वो आज भी हैं। उसी में अगर हम बात करें तो हमारी भारतीय शिक्षा प्रणाली, शिक्षा पद्धति पहले कौन सी थी? गुरुकुल वाली थी। आज भी आप देखोगे तो भारत में आपको बहुत सारे गुरुकुल आराम से देखने को मिल जाएंगे, यानी गुरुकुल भारत में पहले भी थे, आज भी है। संस्कृत भारत में पहले भी पढ़ाई जाती थी, आज भी पढ़ाई जा रही है। नैतिक शिक्षा पर भारत में पहले भी जोर दिया जाता था, आज भी जोर दिया जा रहा है। We have had no system of life Corroding competition, यानी कि हमारे सिस्टम में हमारा जो जीवन जीने का जो तंत्र है उसमें किसी भी तरह का जीवन को जोखिम में डालने वाला, जीवन को मुश्किल में डालने वाला कंपटीशन जो है ना पहले था ना ही अभी है। Each followed his own occupation, हर व्यक्ति अपना ही ऑक्यूपेशन जो है यानी अपना ही ट्रेड। ऑक्यूपेशन का मतलब होता है व्यवसाय, ये व्यवसाय के अर्थ में है। ट्रेड का मतलब भी यहाँ पर कार्य है और ये कार्य व्यवसाय के अर्थ में ही है। तो हर व्यक्ति अपना खुद का जो व्यवसाय है, अपना खुद का जो कार्य है उसे करता है। And charge a regular wages, और चार्ज करता है, चार्ज करने का मतलब सामने वाले से पैसा लेता है उसके रेगुलर यानी प्रतिदिन का जो भी वेज होता है, है ना, मेहनताना बोलते हैं इसे, प्रतिदिन का जो मेहनताना है वो, वो सामने वाले व्यक्ति से ले लेता है। It was not that we did not know how to invent machinery. ऐसा नहीं है कि हम नहीं जानते थे कि मशीनरी, मशीनरी का मतलब होता है मशीन, हिंदी में भी हम मशीन ही बोल देते हैं। वैसे अगर आप चाहो प्योर हिंदी में बोलना चाहो तो यंत्र। इन्वेंट का मतलब होता है आविष्कार करना। ऐसा नहीं है कि हम यंत्रों का आविष्कार नहीं कर सकते थे। But our forefathers knew that if we set our hearts after such thing, लेकिन हमारे फोर फादर्स, हमारे पूर्वज जो हैं ये बात अच्छी तरह से जानते थे, उन्हें इस बारे में अच्छी तरह से जानकारी थी कि भैया अगर हम लोग अगर मशीनरी में, यंत्रों में अगर अपने मन को लगाएँगे, अपने हार्ट को लगाएँगे ऐसी चीजों के पीछे, तो क्या होगा? वी वुड बिकम स्लेव्स, तो हम गुलाम बन जाएँगे। किसके गुलाम बन जाएँगे? मशीनों के गुलाम बन जाएँगे। आज की तारीख में आप देखो ना, इलेवन ट्वेल्थ क्लास का जो भी बच्चा है जिसको बाइक चलानी आती, उसको आप छोटे से छोटा काम बता दो कि जा बेटा दूध लिया, बहुत सामान्य काम है, दूध खत्म हो गया, मेहमान आने वाले हैं, दूध लिया, वो तुरंत बोलेगा गाड़ी की चाबी दो। मतलब बच्चे जो हैं वो पैदल चलना ही भूल गए, लोग पैदल चलना भूल गए। घर से बाहर निकलने का मतलब है कि भैया गाड़ी पे ही जाना है, चाहे 50 से 70 या 100 कदम दूरी पे ही दुकान हो, लेकिन गाड़ी पे ही। और स्कूटी ने तो लोगों को और ज्यादा आलसी बना दिया। मतलब बाइक तो फिर भी ऐसा लगता है कि यार कौन स्टार्ट करेगा, वहाँ तक जाएगा, स्कूटी में तो और काम खराब। अब उसमें क्या, उसमें भी इन्वेंशन आ गया, बाइक में भी अब किक नहीं मारनी है, सेल्फ मारो स्टार्ट हो जाएगी। तो मशीनरी के बारे में जो हमारे पूर्वज थे वो ये मानते थे, ऐसा गांधी जी कहते हैं कि हम लोग मशीनों के गुलाम बन जाएँगे, लूज आर मॉरल फाइबर, और हमारा जो मॉरल फाइबर है उसे हम लोग पूरी तरीके से खो देंगे, यानी कि मॉरल फाइबर हमारे जीवन में नहीं रहेगा। दे देयरफॉर, इसीलिए after due deliberation decided that we should only do what we could with our hands. इसीलिए डिलाइब्रेशन का मतलब होता है जानबूझ करके, तय किया गया कि हमें केवल वही कार्य करना चाहिए, हम केवल वही कार्य करेंगे जो हम अपने हाथों और पैरों से कर सकते हैं। यानी हाथों और पैरों का काम करते हुए ही हम लोग जो भी काम हमें करना है वो हम करेंगे। They saw that our real happiness and health consisted in a proper use of our hands and feet. उन्होंने देखा कि हमारी वास्तविक खुशी जो है और हमारी हेल्थ जो है, यानी कि हमारी वास्तविक प्रसन्नता और हमारा स्वस्थ रहना, इसमें कंसिस्टेड क्या होगा, क्या चीजें रहेगी कि हम प्रॉपर यूज करें, सही तरीके से इस्तेमाल करें हमारे हाथों का और हमारे पैरों का, ठीक है। They further reasoned that large cities were a snare. वे आगे, यानी गांधी जी आगे कहते हैं, रीजन्ड, रीजन का मतलब है कि यहां पर वह तर्क देते हैं, है ना, वे बताते हैं, कहते हैं, ऐसा भी आप कह सकते हैं कि बड़े-बड़े शहर जो हैं वे मात्र स्नेयर हैं। स्नेयर का मतलब क्या है? जाल, ठीक है, स्नेयर का मतलब क्या होता है? जाल होता है। And a useless encumbrance and that people would not be happy in them. और ये एक यूजलेस इनकम्ब्रेंस है। इनकम्ब्रेंस शब्द का अर्थ बताओ। और लोग जो हैं वे इससे, वे इन चीजों से कभी भी प्रसन्न या खुश नहीं होंगे। What's the meaning of encumbrance? शहरों में रहना क्या है? एक व्यर्थ भार है। और बड़े-बड़े शहर जो हैं वो जाल हैं। And that people would be, would not be happy in them. और लोग जो हैं बड़े शहरों में खुश नहीं होते हैं। That there would be gangs of thieves. Thieves का मतलब होता है चोर, तो वहां पर चोरों के समूह रहते हैं। गैंग्स का मतलब हो गया समूह, तो चोरों का जो समूह है वो शहरों में रहता है। एंड रॉबर्स, रॉबर्स का मतलब हो गया लुटेरे, वहां पर कौन रहते हैं, ठीक है, ये यहां तक का थीव्स तक का हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं लास्ट पेज पे, ओके। तो एंड रॉबर्स और लुटेरे शहरों में रहते हैं। Prostitution and vice flourishing in them and that poor man would be robbed by rich man. यहां पर हम देखते हैं कि प्रोस्टिट्यूशन, प्रोस्टिट्यूशन का मतलब होता है, अ, कि जहां पर, अ, हिंदी में बोलते हैं जिस्म फरोशी करना, है ना, तो जिस्म फरोशी का काम जो है वह भी शहरों में होता है। वाइस फ्लोरिशिंग उसके अंदर की जाती है कि आदमी, गरीब आदमी जो है उसे अमीरों के द्वारा लूटा जाता है। चलिए फटाफट से इस वर्ड का मतलब बताइए, वाइस को छोड़ दो। फ्लोरिशिंग का मतलब क्या होता है? फ्लोरिश का मतलब ऐसे होता है फलना फूलना, फ्लोरिश का मतलब ये होता है। लेकिन वाइस फ्लोरिशिंग का मतलब है कि वहां पर कोई भी फलता फूलता नहीं है। अगर कोई फल फूल रहा भी है तो वो कैसे फल फूल रहा है कि अमीर लोगों के द्वारा गरीब लोगों को लूटा जा रहा है। दे वर, वे लोग, देयरफॉर इसीलिए सेटिस्फाइड विथ स्मॉल विलेजेस, इसीलिए गांधी जी कहते हैं कि ज्यादातर जो लोग हैं वे अपने छोटे गांवों से ही संतुष्ट हैं। उन्हें बाहर जाकर के कोई कार्य, गैंग्स का मतलब क्या होता है? गैंग्स का मतलब बेटा समूह होता है ना, चलिए आगे बढ़े इसमें। तो यहाँ पर यह बताया गया है कि भैया शहर जो है बड़े-बड़े जाल हैं, वहाँ पर अमीर लोगों के द्वारा गरीब लोगों को लूटा जाता है, खसोटा जाता है, परेशान किया जाता है और वहाँ के लोग कभी भी खुश नहीं रहते क्योंकि वहाँ पर चोरों का समूह, लुटेरे लोग वहाँ पर रहते हैं। इसीलिए हमारे एंसेस्टर्स जो हैं, हमारे पूर्वज जो हैं, हमारे फोर फादर जो हैं, वो छोटे गांवों में रहना पसंद करते हैं। पैराग्राफ नंबर 8 हम लोग देख रहे हैं, they saw that kings and their swords were inferior to the sword of ethics. उन्होंने देखा कि राजा लोग जो हैं, उन्होंने राजाओं को देखा कि उनकी तलवारें जो है इंफीरियर है। इंफीरियर का मतलब है कि तुलनात्मक रूप से कम शक्तिशाली है अगर हम उनके एथिक्स को देखें तो, यानी कि उनके एथिक्स, उनकी नैतिकता ज्यादा ताकतवर है और उनकी स्वॉर्ड्स, उनकी तलवारें कम ताकतवर है। And they therefore held the sovereigns of the earth to be inferior to the rishis and fakirs. इसीलिए देयरफॉर हेल्ड द सोवरेन्स, उन्होंने अर्थ का यानी कि पृथ्वी का जो राज है वो टू बी इंफीरियर, उसे छोटा माना है। क्या माना है? छोटा माना है। यानी राजा अपने आप को किन लोगों से छोटा मानता है? ऋषि लोग जो हैं, यानी ऋषिगण जो हैं और फकीर लोग जो हैं उनसे छोटा माना है। यानी कि यहाँ पर हिंदू और मुस्लिम दोनों समुदाय के जो संत हैं, जो, अ, मुस्लिम समुदाय में हम फकीर कहते हैं, यहाँ पर हम लोग ऋषि कहते हैं, तो ऋषि और फकीर जो हैं उनसे भी छोटा उन्होंने माना है। अ नेशन, एक राष्ट्र विथ अ कॉन्स्टिट्यूशन, जिसका कि एक कॉन्स्टिट्यूशन हो, क्या हो, एक संविधान हो, या संविधान के साथ एक राष्ट्र जो है, लाइक this, जैसा कि भारत है, इज फिटर। फिटर का मतलब सबसे बेहतरीन है, सबसे अच्छी तरीके से फिट होता है दुनिया में, to teach others then to learn from others. यानी कि हम भारतीय जो हैं, हम किस काम के लिए फिट होते हैं? क्या हम दूसरों से सीखें, क्या हम इस काम के लिए फिट हैं, या हम दूसरों को सिखाएँ हम इस काम के लिए फिट हैं? तो बताइए हम किस काम के लिए फिट हैं गांधी जी के अनुसार? तो टू टीच अदर्स। हम लोग किस चीज के लिए फिट हैं? दूसरों को सिखाने के लिए, बजाय इसके कि हम दूसरे लोगों से सीखें। This, this nation had courts, यानी हमारा जो देश है, भारत है, इसके अंदर कोर्ट्स हैं, लॉयर्स हैं और डॉक्टर्स हैं, but they were all within bounds, लेकिन ये सारे के सारे लोग जो हैं ये बंधन में हैं, बाउंड्स में हैं, ये सभी लोग बंधे हुए हैं। Everybody knew that these professions were not particularly superior. तो सभी लोग ये बात जानते हैं, प्रत्येक व्यक्ति ये बात जानता है कि जो प्रोफेशंस हैं, कौन से प्रोफेशंस की बात हो रही है? प्रोफेशंस की बात हो रही है लॉयर्स की और डॉक्टर्स की। तो लॉयर और डॉक्टर का जो प्रोफेशन है, यानी कि ये जो कार्य है, जो डॉक्टर जो कार्य करता है या लॉयर जो कार्य करता है, वे कभी भी पर्टिकुलरली, पर्टिकुलरली मतलब किसी एक की विशेष रूप से अगर मैं बात करूं तो विशेष रूप से मैं लॉयर की भी बात कर सकता हूं, विशेष रूप से मैं डॉक्टर की भी बात कर सकता हूं। तो अगर विशेष रूप से मैं लॉयर की बात करूं या विशेष रूप से मैं डॉक्टर की बात करूं तो ये कभी भी अपने आप को सुपीरियर नहीं मानते। सभी लोग जानते हैं कि ये लोग सुपीरियर नहीं है। सुपीरियर होने का मतलब होता है सर्वोच्च होना। क्या है? सर्वोच्च होना, कि ये अपने आप को सर्वोच्च नहीं मानते। मोर ओवर, उससे भी ज्यादा, द वकील्स एंड वैद्स, वकील्स और वैद्स वही बात आ गई, लॉयर्स एंड डॉक्टर्स। वकील का मतलब हो गया लॉयर और वेद का मतलब हो गया डॉक्टर, ठीक है। तो वकील और वेद जो है डिड नॉट रॉब पीपल, ये लोगों को लूटते नहीं हैं। दे वर कंसीडर्ड, कंसीडर्ड का मतलब है इन्हें माना जाता है, वर है ना तो था कर लेते हैं। इन लोगों को क्या माना जाता था, डॉक्टर और वकील को क्या माना जाता था, पीपल्स डिपेंडेंट्स, कि ये लोगों पर निर्भर हैं, डिपेंडेंट हैं, लोग इन पर निर्भर नहीं हैं, ये लोगों पर निर्भर हैं। हमारी क्या आदत है, हम जाकर के मतलब जैसे डॉक्टर के चैम्बर में जाएंगे तो डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब, वकील के चैम्बर में जाएंगे वकील साहब, वकील साहब, वकील साहब, करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। ऐसा गांधी जी कह रहे हैं, ठीक है, मेरे पीछे मत पड़ जाना कि सर मैं वकील बनना चाह रहा था, मैं डॉक्टर बनना चाह रहा था, ठीक है। तो यहां पर गांधी जी क्या कहना चाह रहे हैं कि आप उन पर निर्भर नहीं है, बल्कि वो लोग आप पर निर्भर हैं। अगर आप अपना केस लेकर के उनके पास जाओगे तभी तो उनका काम चलेगा। अगर डॉक्टर ने डॉक्टरी की पढ़ाई कर ली लेकिन कोई मरीज उसे दिखाने ही नहीं जा रहा, तो वह डॉक्टर क्या करेगा, वह डॉक्टर फिर वहां पे कुछ भी नहीं कर सकता। नॉट देयर मास्टर्स, यानी कि ये दोनों जो हैं ये लोगों के मास्टर्स नहीं हैं, मालिक नहीं हैं, बल्कि लोगों पर निर्भर हैं। Justice was totally, uh, sorry tolerably fair. Justice का मतलब होता है न्याय, ओ न्याय, न्याय जो है टॉलरेबली, टॉलरेबली का मतलब होता है सहनीय, सहन करने योग्य, सहन करने योग्य तरीके से फेयर है। फेयर मतलब जो चीज न्यायोचित है, यानी न्याय के अनुरूप, अनुरूप जो कार्य होना चाहिए, जो चीज होनी चाहिए। तो भारत में जो न्याय है वो सहनीय तरीके से सभी के लिए फेयर है। फेयर का मतलब है कि भाई किसी से यहां पर कोई पक्षपात नहीं किया जाता। The ordinary rule was to avoid courts. और सबसे साधारण नियम क्या है? सबसे साधारण नियम यह है कि हमें अवॉइड करना चाहिए, है ना। क्या करना चाहिए? नजरअंदाज करना चाहिए या टालना चाहिए। कोर्ट जाने को हमें नजरअंदाज करना चाहिए या फिर टालना चाहिए। There were no touts to lure people into them. What's the meaning of touts? There were no touts, किसी तरह के कोई दलाल नहीं होंगे। टाउट्स का मतलब दलाल नहीं होंगे जो ल्यूर, ल्यूर का मतलब है लोगों को ललचाना, इनटू देम, उनके अंदर उन्हें ललचाने का प्रयास करें। दिस एविल, एविल का मतलब है ये बुराई, ये बुरा काम जो है, ये बुराई जो है, टू वॉज नोटिसेबल, ये चीज, ये बुराई भी नोटिसेबल है। नोटिसेबल होने का मतलब क्या है? ध्यान देने योग्य है। किसके योग्य है? ध्यान देने योग्य है। Only in and around capitals, केवल या तो कैपिटल्स में, या तो जो केंद्रीय स्थान है वहाँ पर, या फिर उसके आसपास, यानी कि या तो शहरों में या शहरों के आसपास जो है आपको ऐसे दलाल लोग दिखाई देते हैं जो आपको क्या करते हैं, ल्यूर करते हैं। राइट और wrong? The common people lived independently, और आम लोग या सामान्य लोग जो हैं वे स्वतंत्र होकर के अपना जीवन स्वतंत्रता पूर्वक जीते हैं। And followed their agricultural occupation, और अपने कृषि से संबंधित, कृषि संबंधित जो व्यवसाय है, जो ऑक्यूपेशन है, उसको ही वे लोग क्या करते हैं, फॉलो करते हैं। कार्य कह लो इसको या व्यवसाय कह लो। They enjoyed true home rule, और वे वास्तविकता में स्वराज का आनंद लेते हैं। होम रूल बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये वर्ड याद रखना, होम रूल, क्योंकि स्वराज की मांग की गई थी। ठीक है, क्या आगे बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो वे लोग ही, यानी कि जो अपनी खेती बाड़ी के काम में लगे रहते हैं, वही अपना वास्तविक स्वराज का आनंद लेते हैं। Indian civilization as described by me, भारतीय सभ्यता जैसे कि मैंने उसकी व्याख्या की है। डिस्क्राइब का मतलब होता है वैसे तो किसी चीज को समझाना, है ना, तो यहाँ पर क्या हो गया, व्याख्या, जैसे कि मेरे द्वारा व्याख्या की गई है। Has been so described by its votaries. अब बताइए वोटरीज वर्ड का मतलब क्या होता है? तो जितने भी लोग भारतीय सभ्यता या संस्कृति के समर्थक हैं वे सभी लोग इसकी पहले ही व्याख्या कर चुके हैं। In no part of the world, यानी संसार का ऐसा कोई भाग नहीं है, एंड अंडर नो सिविलाइजेशन, और किसी भी सभ्यता में ऐसा नहीं देखा गया, have all man attain perfection, जहाँ पर सभी लोगों ने परफेक्शन को प्राप्त किया हो। अटेन करने का मतलब होता है किसी चीज को प्राप्त करना, परफेक्शन का मतलब होता है, अ, बिल्कुल यथोचित बोलते हैं इसको, जैसा बिल्कुल एग्जैक्टली जैसा होना चाहिए वैसा, ठीक है। तो ऐसा कोई भी सिविलाइजेशन देखने को आज तक नहीं मिला है। संसार के किसी भाग में ऐसा नहीं हो सकता कि किसी भी समाज के सारे ही लोग, सारे ही मनुष्य जो हैं वे परफेक्ट हो जाएँ। द टेंडेंसी, ये विचारधारा जो है इंडियन सिविलाइजेशन की, is to elevate the moral being. उसका क्या उद्देश्य क्या है कि हम एलिवेट करें, हम उत्पन्न करें, हम प्रेरित करें, हम आगे बढ़ाएं मॉरल बीइंग को, यानी कि नैतिकवादी लोगों को या नैतिकता से संबंधित लोगों को। That of the western civilization is to propagate immorality. और वहीं पर अगर हम देखें कि वेस्टर्न सिविलाइजेशन जो है, पश्चिमी सभ्यता जो है, वो प्रोपेगेट करती है, यानी कि फैलाने का काम करती है इमोरलिटी, यानी कि अनैतिकता को। तो भारतीय सभ्यता और संस्कृति जो है वह किस चीज को फैलाती है, किस चीज को उत्पन्न करती है, किस चीज को बढ़ाती है, तो मॉरलिटी को। और वेस्टर्न कल्चर जो है या वेस्टर्न सिविलाइजेशन जो है वो किस चीज को बढ़ा रहा है, तो वो प्रोपेगेट कर रहा है वो इमोरलिटी को। द लेटर, लेटर का मतलब यहां पर है बाद वाला, और यहां पर पहले बात किसकी हुई, तो पहली बात हुई इंडियन सिविलाइजेशन की, तो ये हो गया पहले वाला। और दूसरे नंबर पर बात किसकी हुई, दूसरे नंबर पर बात हुई वेस्टर्न सिविलाइजेशन की। तो द लेटर मतलब जिसकी बाद में हमने बात की है, बाद वाला जो है इज द गॉडलेस, यानी कि वह ईश्वरहीन है। यानी कि वेस्टर्न सिविलाइजेशन जो है वो कैसा है, पूरी तरीके से ईश्वरहीन है। The former is based on the belief in God, और दूसरा वाला जो है उसको भगवान पर विश्वास है या भगवान के विश्वास पर आधारित है। यानी कि भारतीय सभ्यता या संस्कृति जो है वो ईश्वर में आस्था रखते हुए, विश्वास रखते हुए अपनी सिविलाइजेशन को चला रहा है। That is the Indian civilization. और वेस्टर्न सिविलाइजेशन जो है वह ईश्वर को नहीं मानता, वह ईश्वर से हीन है, विहीन है, वह ये मानता है कोई भगवान नहीं होता, कोई स्वर्ग नरक नहीं है, जो मौज लेनी है यहाँ ले लो, ठीक है, मरने के बाद कुछ नहीं होता। <laughs> कोई कहता है कि भाई ये करने से पाप लग जाएगा, ये करने से पाप लगेगा, ये करने से नरक में जाओगे, तो वेस्टर्न सिविलाइजेशन ये माँगता है कुछ भी करो कोई नरक में नहीं जाने वाला, कोई स्वर्ग नरक नहीं है, कोई ईश्वर नहीं है, कोई भगवान नहीं है। So understanding and so believing, तो इस चीज को समझना और विश्वास करना, it behoves every lover of India. और ये चीज क्या करती है, बिहोव्स का मतलब बताओ भैया फटाफट से देख करके, प्रत्येक ऐसा जो व्यक्ति है जो भारत से प्रेम करता है, to cling to the old Indian civilization even as a child clings to the mother's breast. तो सारी सभी लोग जो हैं आज भी उतने ही जुड़े हुए हैं, उतना ही जुड़ाव महसूस करते हैं भारतीय सभ्यता से जितना कि एक बच्चा जो है वह अपने माता की छाती से लग करके दूध पीता है तो कैसे उसे पकड़ के रखता है और उसके नजदीक रहता है, वैसे ही हर भारतीय जो है अपनी भारतीय सभ्यता या संस्कृति से पूरी तरीके से जुड़ा हुआ है। एलिवेट का मतलब होता है संजय कुमार किसी चीज को बढ़ाना, किसी चीज को बढ़ाना, किसी चीज को फैलाने के अर्थ में आता है एलिवेट करना। I am no hater of the West, मैं पश्चिम या पश्चिमी सभ्यता से कैसे भी घृणा नहीं करता। सॉरी, एक वर्ड रह गया था हमारा बिहोव्स। हाँ, बिहोव्स का मतलब होता है लगना, प्रतीत होना, व्यवहारिक, योग्य होने के अर्थ में आता है।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ रहे हैं। I am no hater of the west, यानी कि पश्चिम। पश्चिम का मतलब क्या है? पश्चिमी देश और पश्चिमी देशों की जो समस्या है, सॉरी पश्चिमी देशों की जो सिविलाइजेशन है, समस्या नहीं है, सिविलाइजेशन है, मैं उससे घृणा नहीं करता, मैं उसका हेटर नहीं हूं कि मैं उससे घृणा करूं। I am thankful to the west for many a thing, मैं बहुत ही आभारी हूं, बहुत ही आभारी हूं, बहुत ही कृतज्ञ हूं। किसके लिए कृतज्ञ हूं? बहुत सारी चीजों के लिए। तो वेस्ट का मैं बहुत आभारी हूं। I have learned from western literature, जो चीजें मैंने वेस्टर्न यानी कि पश्चिमी साहित्य से सीखी है। But I am thankful to modern civilization for teaching me that is I want India to rise to its fullest height. और या और नहीं, लेकिन मैं बहुत ही आभारी हूं मॉडर्न सिविलाइजेशन का। मॉडर्न का मतलब क्या होता है? जो हमारी आधुनिक सभ्यता है। कैसी सभ्यता है हमारी? आधुनिक। आधुनिक का मतलब हो सकता है, आप चाहो तो नवीनतम भी कह सकते हो, लेटेस्ट वर्ड यूज किया जा सकता है इसके लिए। तो मॉडर्न सिविलाइजेशन जो है यानी कि आधुनिक सभ्यता जो है, मैं उसका भी आभारी हूं क्योंकि उसने मुझे सिखाया है कि मैं ये चाहता हूं कि भारत जो है, भारत का उदय हो, भारत का क्या हो, उदय हो, या भारत आगे बढ़े। और कितना आगे बढ़े? अपने फुलेस्ट हाइट तक, मतलब जितना आगे बढ़ सकता है, जितना भारत का आगे बढ़ने का पोटेंशियल है, उतना ही भारत आगे बढ़े। I must tell my countryman frankly, मैं अपने साथी देशवासी को कहना चाहता हूं, जो मेरा साथी है और मेरे ही देश का वासी है, उससे कहना चाहता हूं फ्रैंकली। फ्रैंकली का मतलब होता है खुल करके, ओपनली, है ना। कैसे कहना चाहता हूं? खुलकर कहना चाहता हूं that after years and years of experience of modern civilization के वर्ष <coughs> वर्षों के बाद में वर्ष बीतते जा रहे हैं और जिस तरीके से मैंने अनुभव प्राप्त किया है, जिस जो मैंने अनुभव किया है मॉडर्न सिविलाइजेशन का यानी कि आधुनिक सभ्यता का, I have learned one lesson from it. तो मैंने इससे एक सबक सीखा है, एक पार्ट सीखा है, that is that we must shun it at all cost, कि हमें इसे हर कीमत पर अलग करना होगा। शन शब्द का अर्थ एक बार मेरे को देख करके बताइए, चलिए फटाफट इस अलग होना को छोड़, अलग करना को छोड़ दीजिए, शन का मतलब देख करके बताइए, चलिए किस अर्थ में है, टेक अ स्टैंड के अर्थ में। ओके, तो हमें अपने देश के लिए खड़े होना पड़ेगा, हमें अपने देश के लिए स्टैंड लेना पड़ेगा। ठीक है गाइस, तो ये हमारे पांच पैराग्राफ्स हैं आज के। वन टू फाइव हमने पहले पढ़े थे, सिक्स टू टेन हमने आज पढ़े हैं, फाइव फाइव करके हम लोग पढ़ रहे हैं ताकि हम लोग उन पैराग्राफ्स को सही तरीके से पढ़ सकें, सही तरीके से जान सकें और उनको और बेहतर तरीके से तैयार कर सकें। तो आज भी एज यूजुअली होमवर्क यही रहेगा कि हमें वर्ड मीनिंग लिखने हैं, लेकिन इस बार मैं थोड़ी सी एक चीज चेंज कर रहा हूं। वर्ड मीनिंग जो लिखेंगे इस बार आप वो इंग्लिश टू इंग्लिश लिखेंगे।
कैसे लिखेंगे इस बार वर्ड मीनिंग? 10 लिखने हैं केवल, ओनली 10। ओके, 10 से ज्यादा नहीं करने। 10 वर्ड मीनिंग्स हमें करने हैं और इंग्लिश टू इंग्लिश करने हैं। जैसे कि एंसेस्टर्स एक वर्ड आया है जिसका मतलब होता है पूर्वज। अब एंसेस्टर्स के लिए मैं पूर्वज ना लिख करके अगर मैं एंसेस्टर्स के लिए फोर फादर्स लिख दूं तो एंसेस्टर्स का मतलब भी पूर्वज और फोर फादर्स का मतलब भी पूर्वज, राइट और रॉन्ग। अगर डेयरिंग की जगह मैं करेजियस लिख दूं तो डेयरिंग का मतलब भी साहसी और करेजियस का मतलब भी साहसी। तो मुझे एक अंग्रेजी का शब्द जो है उसका अर्थ बताना है, लेकिन दूसरा जो मैं अर्थ बताने के लिए शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं वो भी अंग्रेजी का ही होना चाहिए। चलिए, उम्मीद करता हूं आप लोगों को आज की क्लास अच्छे से समझ में आई होगी, आपने अच्छे से एंजॉय किया होगा। Thank you very much. I will see you tomorrow. Till that take care of yourself. Bye bye. I will see you soon.